SIDDHI HINDI VIDYALAYA YouTube channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम दसवीं कक्षा में विज्ञान और टेक्नोलॉजी विषय के बारे में चैप्टर ट्वेल्व विद्युत के अंतर्गत आगे अभ्यास करेंगे। आज के video का टॉपिक है ओम का नियम। आज के video का टॉपिक है ओम का नियम। पिछले video के अंतर्गत हमने विद्युत धारा, विद्युत आवेश, विद्युत विभव, विद्युत विभवांतर के बारे में अभ्यास कर दिया है। उसके अंतर्गत हमने कहा था कि विद्युत धारा का मापन करने के लिए ए मीटर का उपयोग होता है और विद्युत विभवांतर का मापन करने के लिए वोल्ट मीटर का उपयोग होता है। हमने कहा था ए मीटर को श्रेणी में जोड़ा जाता है और वोल्ट मीटर को समांतर में जोड़ा जाता है। तो यहाँ पर हम एक बात नोट करेंगे कि यह वोल्ट मीटर को यहाँ से विद्युत धारा जो बहती है उसको जाने के लिए दो रास्ते मिलते हैं, इसीलिए हम वोल्ट मीटर को समांतर में जोड़ते ऐसा कह सकते हैं। परंतु ए मीटर के अंतर्गत धारा बहेगी तो एक ही रास्ते से बहेगी, इसीलिए हम ए मीटर को श्रेणी में जोड़ा हुआ है ऐसा कह सकते हैं। ये ओम के नियम का प्रयोग करने के लिए ज़रूरी सर्किट है, जिसके अंतर्गत यह बैटरी है, यह ए मीटर है, यह वोल्ट मीटर है और यह आपका प्रतिरोध है। अभी जब हम ओम का नियम का प्रयोग करते हैं तब क्या होगा, ओम के नियम के अंतर्गत एक वाक्य लिखा हुआ होगा और निष्कर्ष में मिला है कि एवरी टाइम, हर समय जब हम वोल्टेज बढ़ाते हैं, हमारा वोल्टेज जब हम बढ़ाते हैं तब हमें धारा भी हमारी उसके साथ साथ बढ़ती है। हम वोल्टेज को जिस अनुसार हम बढ़ाएँगे उस अनुसार हमारी धारा का मान भी बढ़ेगा। सर्वप्रथम हमने वोल्टेज जब 1.5 रखा था तब हमारी धारा का मान 0.1 आया हुआ था इस आकृति के लिए। जब हमने वोल्टेज को डबल किया, मतलब 1.5 से 3 कर दिया, तो धारा का मान भी डबल हो गया, मतलब 0.1 से 0.2 हुआ। जब हम धारा को देखा है कि धारा जब 0.3 होती है तब हमारा वोल्टेज भी 3 गुना होता है। जब हम वोल्टेज को 3 गुना करते हैं तब हमारी धारा का मान भी 3 गुना होता है। इसका अर्थ ये हुआ कि जैसे जैसे हम परिपथ में वोल्टेज बढ़ाते हैं वैसे वैसे धारा का मान भी बढ़ता है। वोल्टेज घटाएँगे तो धारा का मान भी घटता है। मतलब वोल्टेज बढ़ाने पर धारा का मान बढ़ता है पर समानुपात में। यदि हम वोल्टेज को डबल करते हैं, मतलब 2 गुना करते हैं, तो धारा भी 2 गुना होती है। वोल्टेज को हम आधा कर देते हैं तो धारा भी आधी होती है। मतलब ये ओम के नियम के प्रयोग का एक निष्कर्ष है जिसकी आकृति है, जिसके अंतर्गत I tends to we का आलेख हमें सुरेख मिलता है। I tends to we का आलेख हमें सुरेख मिलता है। इस आलेख पर से हम ये भी जान सकते हैं कि जैसे जैसे हम वोल्टेज बढ़ाते हैं वैसे वैसे हमारी धारा का मान भी बढ़ता है। देखो वोल्टेज हमने 1.5 रखा था तो धारा का मान 0.1 आया था। वोल्टेज हमने और बढ़ाया, धारा भी बढ़ी, और बढ़ाया, धारा भी बढ़ी। मतलब वोल्टेज बढ़ाने पर धारा का मान बढ़ता है और वोल्टेज घटाने पर धारा का मान घटता है। मतलब V और I समानुपात होते हैं और प्रत्येक समय हमें V बटे I का मान समान मिलता है। जैसे कि 1.5 बटे में 0.1 करते हैं, तीन बटे में 0.2 करते हैं, 4.5 बटे में 0.3 करते हैं, छः बटे में 0.4 करते हैं। एवरी टाइम हमें जो V बटे I का मान हमेशा समान ही मिलेगा। ये ओम के नियम के प्रयोग के कुछ निष्कर्ष है। पहला निष्कर्ष है कि वोल्टेज बढ़ाने पर धारा बढ़ती है और वोल्टेज घटाने पर धारा घटती है। V और I मतलब I tends to V का आलेख हमें सुरेख मिलता है और प्रत्येक समय V बटे I का मान हमेशा समान रहता है। इसके पर से कुछ एक ओम के नियम के विधान है कि निश्चित भौतिक परिस्थिति में, निश्चित भौतिक परिस्थिति का मतलब क्या होता है बच्चों, कि जो परिस्थिति के अंतर्गत हम प्रयोग करते हैं जिसका तापमान, दाब ये सब अचल रहना चाहिए एक ही जगह पर। मतलब निश्चित भौतिक परिस्थिति में चालक तार में से बहने वाली विद्युत धारा, जो निश्चित भौतिक परिस्थिति में चालक तार में से बहने वाली विद्युत धारा, वह चालक तार के दोनों सिरों के बीच के विद्युत विभवांतर के समानुपाती होती है। निश्चित भौतिक परिस्थिति में, निश्चित भौतिक परिस्थिति में चालक तार में से बहने वाली विद्युत धारा वह चालक तार के दोनों सिरों के बीच के विद्युत विभवांतर के समानुपाती होती। अर्थात क्या हुआ, जो परिस्थिति हमने रखी है, फिक्स परिस्थिति है, उस परिस्थिति में हमारे चालक तार में से जो भी धारा बहेगी वो धारा का मान चालक तार के दोनों सिरों के बीच के विद्युत विभवांतर के समानुपाती होगा। मतलब धारा का मान विद्युत विभवांतर के समानुपाती है। मतलब विद्युत विभवांतर हम बढ़ाते हैं घटाते हैं तब धारा का मान भी बढ़ेगा या घटेगा। मतलब विद्युत विभवांतर के साथ हम जो भी करते हैं उसको डबल करते हैं तो धारा भी डबल होती है। विद्युत विभवांतर को हम आधा करते हैं तो धारा भी आधी होती है। मतलब नियम वापस से कहते हैं, निश्चित भौतिक परिस्थिति में चालक तार में से बहने वाली विद्युत धारा व चालक तार के दोनों सिरों के बीच के विद्युत विभवांतर के समानुपाती होती है। अर्थात विद्युत धारा समानुपाती विद्युत विभवांतर, विद्युत धारा समानुपाती विद्युत विभवांतर। इसी लाइन को हम ये नियम के अंतर्गत लिख सकते हैं। निश्चित भौतिक परिस्थिति में चालक तार में से बहने वाली विद्युत धारा व चालक तार के दोनों सिरों के बीच के विद्युत विभवांतर के समानुपाती होती है। अब इस लाइन को हम वापस लिखते हैं। मानो कि निश्चित भौतिक परिस्थिति में चालक तार में से बहने वाली विद्युत धारा का मान आई हो और वह चालक तार के दोनों सिरों के बीच का विद्युत विभवांतर वी हो, तो आई समानुपाती आई समानुपाती विद्युत विभवांतर को V लिखते हैं। तत्पश्चात यदि आई समानुपाती V है तो हम V समानुपाती I भी लिख सकते हैं। I बढ़ेगा तो V बढ़ेगा, उसका मतलब V बढ़ेगा तो I भी बढ़ेगा। मतलब I समानुपाती V तो V समानुपाती I, मतलब ये समानुपात का चिन्ह हमें हटाना है तो हम क्या करेंगे, कोई अचल रखेंगे, मतलब V बराबर अचल गुणा I। मतलब हम ये कह सकते हैं कि V बटे I, I को हम बटे में लेते हैं तो V बटे I का मान जो होगा वो अचल होगा, और ये अचल ही मतलब R, R ये अचल है मतलब R, और इसका मतलब ये हुआ कि V बराबर I R, V बटे I बराबर R तो V बराबर I R। मतलब ये R क्या है, धातु के तार के लिए निश्चित तापमान पर अचल होता है। हमने जो परिस्थिति रखी थी एक धातु के लिए जो भी तार होगा उसके लिए जो वोल्टेज और विद्युत धारा का अनुपात जो एक निश्चित तापमान पर ये अचल होता है, इसे हम तार का प्रतिरोध कहते हैं। प्रतिरोध ऐसा चालक का गुणधर्म है जिसके कारण चालक में जो भी विद्युत आवेश का वहन होता है वो वहन का विरोध होता है। प्रतिरोध चालक का एक गुणधर्म है जिसके कारण चालक में से बहने वाले विद्युत आवेश के वहन का विरोध होता है। विद्युत आवेश नहीं बहते हैं या तो विद्युत आवेश कम बहते हैं, मतलब इलेक्ट्रॉन भी कम बहेंगे और इलेक्ट्रॉन कम बहेंगे मतलब विद्युत धारा में रुकावट पैदा होगी। तो अगर हमें विद्युत धारा का मान कम करना है तो हमें प्रतिरोध बढ़ाना पड़ेगा और विद्युत धारा का मान ज़्यादा रखना है तो हमें प्रतिरोध घटाना पड़ेगा, क्योंकि जो प्रतिरोध एक ऐसा गुणधर्म है जो चालक में बहने वाले विद्युत आवेश के वहन का विरोध करता है। तत्पश्चात V बराबर I R, भी इसका ऐसा ही मात्रक देखते हैं, ये विद्युत धारा का मात्रक होगा V बराबर I R, ओम का नियम है। तो R को यदि सूत्र का कर्ता बनाते हैं तो V बटे I, V ऊपर होगा तो V का मात्रक होगा वोल्ट, I बटे में होगा तो I का मात्रक होगा एम्पियर। मतलब सूत्र पर से R का मात्रक आएगा वोल्ट प्रति एम्पियर, और वोल्ट प्रति एम्पियर को ओम ओहम लिखते हैं। क्या लिखते हैं? ओम। और इस सिंबल का नाम क्या है? ओमेगा। इस प्रतीक का नाम क्या है? ओमेगा। वोल्ट प्रति एम्पियर जो आर के सूत्र पर से मिलने वाला मात्रक है, आर बराबर वी बटे आई, आर बराबर वी बटे आई, तो आर का ऐसा ही मात्रक होगा वोल्ट प्रति एम्पियर, और वोल्ट प्रति एम्पियर को हम क्या लिखते हैं? ओम, और इस प्रतीक का नाम है ओमेगा। यदि निश्चित भौतिक परिस्थिति में, यदि निश्चित भौतिक परिस्थिति में चालक तार में से बहने वाली विद्युत धारा का मान एक एम्पियर हो और चालक तार के दोनों सिरों के बीच का विद्युत विभवांतर एक वोल्ट हो तो चालक तार का प्रतिरोध एक ओम है, ऐसा कह सकते हैं। ये परिभाषा पर से ही लिखना है। यदि निश्चित भौतिक परिस्थिति में चालक तार में से बहने वाली विद्युत धारा का मान एक एम्पियर हो और वह चालक तार के दोनों सिरों के बीच का विद्युत विभवांतर एक वोल्ट हो तो चालक तार का प्रतिरोध एक ओम है, ऐसा कह सकते हैं।
मतलब एक ओम बराबर वन वोल्ट बटे में one ampere, one ohm is equal to one volt बटे में वन एम्पियर। तत्पश्चात वी बराबर I R, तो ये तीन जादुई त्रिभुज है। अगर हम वी का सूत्र ढूंढना चाहते हैं तो वी को हम अंगूठा रखते हैं तो V is equal to I R, I पर अंगूठा रखते हैं तो वी बटे आर, और आर पर अंगूठा रखते हैं तो वी बटे आई। तो एक ही त्रिभुज पर से हमें तीनों सूत्र प्राप्त होते हैं। अगर हमें देखना है आई समानुपात वी, मतलब यदि आर को हम फिक्स रखें, आर का मान जो भी है वो रखें, मानो कि आर बराबर हमने तीन रखा, तो आई समानुपाती वी, मतलब वोल्टेज बढ़ेगा तो धारा भी बढ़ेगी, वोल्टेज घटेगा तो धारा भी घटेगी। आई समानुपाती वी कब? यदि आर अचल हो। अगर एक मान रखना हो तो मान रखकर हम चेक कर लेते हैं। यदि आर हमने रखा दो ओम, बच्चों पेन पेंसिल और पेज ले लीजिए ताकि आपको गणना में पता चले। यदि आर बराबर हमने रखा दो ओम, यदि हमने वी का मान चार रखा तो आई बराबर दो होगा, वी का मान आठ रखा तो आई बराबर चार होगा। मतलब वोल्टेज हमने चार का दो, चार का आठ किया, वोल्टेज हमने चार का आठ किया, उस परिस्थिति में धारा का मान हमें दो का चार हुआ, मतलब वोल्टेज डबल हुआ तो धारा भी डबल हुई। और आई विलोमानुपात आर, विलोमानुपात का कोई प्रतीक नहीं, इसीलिए वन अपन आर लिखते हैं। यदि वी अचल हो, मतलब आर के विलोमानुपात, यदि आर हम दो गुना करते तो आई आधा होगा, आर यदि हम आधा करते तो आई दो गुना होगा। एक मान रखते हैं बच्चों, जैसे कि वी अपन रखते हैं चार, वी कितना रखते हैं बच्चों चार, बराबर। यदि हम आर बराबर चार लेते हैं, आर बराबर कितना लेते हैं चार, तो चार बटे में चार मतलब धारा आएगी एक। यदि हम आर को डबल करते हैं, मतलब आर लेते आठ, तो चार बटे में आठ मतलब वन हाफ मतलब जीरो पॉइंट पाँच, तो हमारी धारा कितनी हुई जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। मतलब यदि हमने प्रतिरोध को डबल किया, चार का आठ किया, तो हमारी धारा का मान कितना हुआ एक से जीरो पॉइंट पाँच हुआ। मतलब आई विलोमानुपात वन अपन आर, आई और आर विलोमानुपात में होते, आई और वी समानुपात में होते। यदि आर अचल हो तो आई समानुपात वी, आई विलोमानुपात वन अपन आर यदि वी अचल हो तो, मतलब वी और आई समानुपात होते हैं और आई और आर विलोमानुपात होते हैं। दूसरी बात बच्चों की जो चालक तार में से बहने वाली धारा का मान किसके ऊपर आधार रखता है? चालक तार के प्रतिरोध पर और चालक तार के दोनों सिरों के बीच के विद्युत विभवांतर के ऊपर आधार रखता है। ये दो भौतिक राशि के ऊपर चालक तार में से बहने वाली धारा आधार रखती है। चलित अवरोध, चालक के दो सिरों के बीच का वोल्टेज बदले बिना, हमें वोल्टेज बदलना नहीं है, ओम का नियम ये कहता है कि वोल्टेज बदलेंगे तो ही धारा बदलेगी और वोल्टेज घटेगा तो धारा घटेगी, पर हमें चालक के दो सिरों के बीच का वोल्टेज बदले बिना उसमें से जो धारा बहती है उसको नियंत्रित करना है, तो जो भी उपयोगी विद्युत घटक होगा उसको हम चलित अवरोध कहते हैं। चालक के दो सिरों के बीच वोल्टेज बदलना नहीं है, फिर भी उसमें से बहने वाली धारा को हमें कंट्रोल करना है, तो जो भी उपयोगी घटक होगा उसे हम क्या कहते हैं, चलित अवरोध। और उसका एक उदाहरण है रियोस्टेट। क्या है? रियोस्टेट। विद्युत परिपथ में परिपथ का प्रतिरोध बदलने के लिए उपयोगी साधन को रियोस्टेट कहते हैं। क्या कहते हैं? रियोस्टेट। हम वोल्टेज नहीं बदलेंगे, पर रियोस्टेट की मदद से हम प्रतिरोध का मान बदलेंगे, जिसके कारण धारा हमारी कंट्रोल हो जाएगी। बराबर। यदि हम धारा को बढ़ाना चाहते हैं तो हम प्रतिरोध को कम करेंगे और धारा को घटाना चाहते हैं तो हम प्रतिरोध को ज़्यादा करेंगे, क्योंकि आई और आर परस्पर विलोमानुपात में होते हैं। मतलब आर बढ़ेगा तो आई घटेगा और आर घटेगा तो आई बढ़ेगा, क्योंकि वोल्टेज को तो हमें बदलना है नहीं। धन्यवाद बच्चों। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने मित्रों को शेयर कीजिएगा और इस SIDDHI HINDI VIDYALAYA YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच सके। धन्यवाद।